नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ Amazon और Flipkart के रिप्लेस्मेंट के खेला के बारे में जो कि ए दोनों साइटे या बहुत सारे ओनलाइन साइटे ऐसा करती है बट हम लोग उस पर ध्यान नहीं देते हैं जब आप कोई भी आइटम खड़िने जाते हैं इलेक्ट्रोनिक आइटम, मुवाइल, स्मार्ट वाच या कोई भी तो आप रिप्लेस्मेंट देखकर उसे ले लेते हैं बट आप कुछ अंदर जाकर नहीं देखते कि उसमें क्या होता है मैंने इस चीज को कवर किया है कि इसके अंदर क्या होता है तो फ्रेंड जैसे ही मैंने कुछ मुवाइल, टीवी और स्मार्ट वाच को लेकर मैंने इसमें पुरूप दिखाऊंगा आपको जब मैंने डिप्लेस्मेंट पे खोला तो उसके अंदर संथिंग वेंट रॉंग दिखाता है मतलब कि कुछ गरवड़ी है यह खूलता ही नहीं है और कुछ कम दामो वाले आइटम जैसे के स्मार्ट वाच को मैंने खोला तो उसमें डिप्लेस्मेंट के अंदर जाने पर डिप्लेस्मेंट तो दिखाता है पर रिफंड नहीं होगा आप एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं इस तरह के बहुत सारी खामिया है जो कि कस्टमर के साथ धोखा हो रहा है तो फ्रेंट्स इसमें मैं सभी प्रूफ आपको दिखाऊंगा और वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक से कमेंट कर दिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा थैंको दोस्त तो फ्रेंट्स एक प्रूफ है देखिए रियल मी का मोवाइल है इसे मैं रिप्लेस्मेंट में जाता हूँ और ओपेन किया दिखाता है सम्तिंग वेंट रॉंग यह दूसरा है मैंने सोचा एपल पर दिखा हूँ कि एपल में क्या होता है तो इसमें भी रिप्लेस्मेंट पर सम्तिंग वेंट रॉंग तो मैंने सोचा चलो एक टीवी के देख लेता हूं कि उसमें ना दिखा है तो टीवी पर क्लिक किया उसमें गया और यह जा रहा हूं मैं रिप्लेस्मेंट पर तो इसमें गरी पर देख लेता हूं जो कि 10,000 की है कहीं इसमें ना हो तो इसमें भी रिप्लेस्मेंट पर जाने मैंने सूचाए कम दाम के घरी पर देख लो इसमें क्या दिखाता है तो इसमें 1100 की घरी है लगवग तो इसमें भी रिप्लेस्मेंट नहीं इसमें रिप्लेस्मेंट दिखा रहा और रिफंड और एक्सचेंज नहीं होगा आप तो संथिंग वेंट रॉंग समझके आइटम खड़ी देंगें लेकिन अंदर में तो खेला हो रहा ना तो आपके आइटम रिफंड होगे ना एक्सचेंज होगे